असम के बाद अब हरियाणा में भी नहीं दिखेंगे तोंद वाले पुलिसकर्मी। फिट होने के बाद ही मिलेगी ड्यूटी। हरियाणा में अब मोटे पुलिस वाले नहीं दिखेंगे। राज्य गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री Anil Vij ने पुलिस के अधिकारियों और कर्मचारियों की फिटनेस को ध्यान में रखते हुए गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव को इस बाबत लिखित निर्देश जारी किए हैं। नमस्कार, मैं हूं लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. Anil Vij ने आदेश में कहा है कि जिन पुलिसकर्मियों का वजन बढ़ा हुआ है और लगातार समय के साथ बढ़ता जा रहा है, उनका ट्रांसफर पुलिस लाइन में किया जाए। इन कर्मचारियों को एक्सरसाइज के माध्यम से फिट होना होगा, जिसके बाद ही उन्हें ड्यूटी पर वापस लिया जा सकेगा। विज ने गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव को लिखित निर्देश में कहा कि यह देखा गया है कि पुलिस विभाग में कई पुलिसकर्मियों का वजन काफी बढ़ा हुआ है और समय के साथ-साथ उनका वजन और अधिक बढ़ता जा रहा है। इस वजह से वे अपनी ड्यूटी पूरी मुस्तैदी से नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में यह जरूरी हो गया है कि पुलिसकर्मियों को फिट किया जाए। Anil Vij ने अपने निर्देश में यह भी लिखा कि मैं चाहूंगा कि पुलिस अधिकारियों, कर्मचारियों की फिटनेस बनाए रखने के लिए जिन पुलिस अधिकारियों, कर्मियों का वजन अधिक हो गया है, उन्हें पुलिस लाइन में स्थानांतरित किया जाए और जब तक वे ड्यूटी के लिए फिट नहीं हो जाते तब तक उन्हें एक्सरसाइज करवाई जाए। अपराध पर लगाम लगाने के लिए पुलिस कर्मियों को फिटनेस बहुत ज़रूरी है। इसी को मद्देनजर रखते हुए ये निर्देश दिए गए हैं ताकि राज्य को अपराध मुक्त किया जा सके। मिली जानकारी के अनुसार पुलिस लाइन में पेट कम करने के लिए योग ट्रेनर भी मौजूद रहेगा, साथ ही फार्मासिस्ट भी इस दौरान पुलिस लाइन में हाजिर रहेगा। इसके साथ ही हर रोज की एक्टिविटी भी दर्ज की जाएगी, जिसकी रिपोर्ट मुख्यालय भेजी जाएगी। इससे पहले भी 2022 में haryana police के डीजीपी की ओर से इस बाबत आदेश जारी किए जा चुके हैं।